अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Hyderabadi khatti dal। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो जब भी खट्टी दाल बनाना हो सबसे पहले हम इमली भिगा कर रख लेंगे। ये है मुट्ठी भर इमली। तो पहले हम इमली को अच्छे से धो लेंगे और इसके बाद में इसमें एक गिलास पानी ऐड करके इसको भीगने के लिए रख देंगे लगभग आधे घंटे के लिए। ये खट्टी दाल बनाएंगे हम तुअर की दाल के साथ में। अगर आप लोग चाहें तो मसूर की दाल भी ले सकते हैं तुअर की दाल के बदले में। तो ये लेंगे हम 250 ग्राम तुअर की दाल। तो पहले हम दाल को अच्छे से धोकर प्रेशर कुकर में ऐड कर लेंगे। छः से सात कटे हुए टमाटर लेंगे, छः से सात हरी मिर्च, दो गिलास पानी ऐड करेंगे इसमें। अगर ये बिना प्रेशर कुकर के बनाना चाह रहे हैं तो पहले दाल को हम भीगने के लिए रख देंगे आधे से एक घंटे के लिए और इसके बाद में दाल को भगोने में डालकर बना लेंगे। अब हम इसमें हल्दी पाउडर लेंगे एक टीस्पून, दो टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। प्रेशर कुकर में अगर ये तुअर की दाल बना रहे तो इसको बिना भिगाए हुए ही हम बना ले सकते डायरेक्ट। अगर बिना प्रेशर कुकर के बनाना है तो इसको भिगाना ज़रूरी है। और लाल मिर्च पाउडर लेंगे हम दो टीस्पून, कुकिंग ऑयल दो टेबलस्पून। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद में अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे और इसके बाद में फ्लेम ऑन करके दाल को पकने के लिए रख देंगे, यानी कि दाल को अच्छे से गला लेंगे। तो चार सीटी में ये दाल अच्छे से गल जाएगी। तो जैसे ही चार सीटी हो जाएंगे हम फ्लेम ऑफ करेंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन निकालेंगे। तुअर की दाल जो है चार सीटी में ही अच्छे से गल के तैयार हो जाएगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ कोतमीर और मुट्ठी भर करी पत्ता लेंगे। कोतमीर और करी पत्ता ऐड करने के बाद में अब ये दाल को अच्छे से घोट लेंगे दाल घोटने से इस तरह से। अब ये दाल अच्छे से मैश हो गई। तो अब हम इसमें इमली का निकाला हुआ खट्टा ऐड कर लेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम भीगी हुई जो इमली है इसको मत कर इसका रस निकाल लेंगे। तो खट्टी दाल में इमली का खट्टा भी जो है आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड कर ले सकते हैं। किसी को कम खाना पसंद रहता, किसी को ज़्यादा खट्टा पसंद रहता है, तो उसके हिसाब से इमली का खट्टा निकाल कर हम तैयार करके रख लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से निकालना है और इसके बाद में हम इसको छान कर दाल में ऐड करेंगे।
इमली का खट्टा रेडी कर लेने के बाद में हम इसको छान लेंगे भी। तो पहले इसमें नमक ऐड कर लेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। तो मैं इसमें ऐड करी दो टीस्पून नमक। अब हम इमली का खट्टा ऐड करेंगे। तो इस तरह से छान लेंगे। तो इमली का खट्टा ऐड करने के बाद में अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे। तो पानी जो है आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कम या ज़्यादा कर ले सकते। दो से तीन स्लेट की हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे और इसके बाद में अब हम फ्लेम ऑन करके दाल को पहले उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही इसमें उबाल आएगा, इसको हम पकाएँगे मीडियम हीट पे 10 से 12 मिनट के लिए। और जब दाल अच्छे से पक जाएगी 10 से 12 मिनट के लिए, जब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। अब ये दाल बिल्कुल रेडी है तो अब हम दाल को बघार देंगे। दाल बघारने के लिए सबसे पहले हम फ्राइंग पैन को गरम कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल। ऑयल गरम हो जाने के बाद में अब हम इसमें लहसुन की कलियाँ ऐड करेंगे। राई ज़ीरा लेंगे। राई ज़ीरा और लहसुन की कलियों का अब हम कलर चेंज होने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही इसका कलर चेंज होगा, यानी कि डार्क कलर में आ जाएगा, हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसके बाद में इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा करी पत्ता और लाल सूखी मिर्च। अब ये बघार बिल्कुल रेडी है। दाल को बघार देंगे हम। तो ये देखिए इस तरह से दाल को बघार देना है। अब ये खट्टी दाल बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। ज़रूर ट्राई करके देखिए इस रेसिपी को। क्विक और आसान रेसिपी है। रेसिपी देखने के बाद में अगर अच्छी लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।